Assalam O Alikum. इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं वो सात गलतियां जिनकी वजह से एक नए यूट्यूबर के व्यूज नहीं आते। यहां पर मैं आपको ये नहीं बताने आया कि आप थंबनेल्स चेंज कर लें, आप ऑडियंस रिटेंशन बढ़ा लें, ये हम लोग बात नहीं करने वाले। यहां पर सात नई गलतियां, यूनिक मिस्टेक्स हैं जिनकी वजह से आपके व्यूज नहीं आते, आपका चैनल ग्रो नहीं करता। मजीद आगे बढ़ने से पहले मेरा नाम काशिफ मजीद है और चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ये हमारा सेकंड यूट्यूब चैनल है और अगर आप हमारे जो है वो Paid Courses करना चाहते हो तो यहाँ पर कोर्सेज मैंने बता दिए हैं और ये व्हाट्सएप नंबर है, यहाँ पर आप जो है वो हमसे रब्ता कर सकते हैं व्हाट्सएप के थ्रू। चलिए बात करते हैं कौन कौन सी गलतियां जिनकी वजह से आपका चैनल जो है वो ग्रो नहीं करता। नंबर वन जो सबसे बड़ी मिस्टेक है वो है मिक्स कंटेंट। जब हम लोग यूट्यूब स्टार्ट करते हैं हमें नहीं पता होता कि यार हमने आ, कौन सी वीडियोस डालनी है, किस टॉपिक पे वीडियोस डालनी है। तो हम लोग क्या करते हैं कि आज हमने एजुकेशन की वीडियो डाली, कल मैंने व्लॉग डाल दिया, परसों मैंने कोई एंटरटेनमेंट से रिलेटेड प्रैंक डाल दिया, परसों मैं कहीं गया तो मैंने उसकी वीडियो बना के डाल दी, ठीक है। तो डिफरेंट कंटेंट आपके चैनल पर आ जाता है। अब ये जो मिक्स कंटेंट होता है ये सबसे बड़ी गलती होती है आपकी, क्योंकि यूट्यूब आपको आइडेंटिफाई नहीं कर पाता कि भाई आपका चैनल है किस हवाले से, यानी कि वो किस कैटेगरी में आपकी वीडियोस डालें। तो ये सबसे बड़ी गलती है कि आपने क्या करना है, सबसे पहली चीज कि आपने अपनी एक निश रखनी है। एक निश से मुराद है कि आपने जो है वो एक टॉपिक सोच लेना है और उसी पे काम करना है। और अगर आपने ये गलती पहले की हुई है तो क्या करना है कि आपने आज से जो है वो अपने चैनल के ऊपर ये नहीं करना कि नया चैनल बना ले, उसी चैनल पे काम करें, लेकिन आज से एक टॉपिक सोच लेना है और उसी पे वीडियोस डालनी है। जैसे कि डॉक्टर जो होता है वो एक ही चीज का होता है, ठीक है। अब जो दिल का डॉक्टर है वो ये तो नहीं कह सकता कि यार मैं जो है ना आपकी डायबिटीज जो है वो भी सही कर देता हूँ या थायराइड का भी काम कर देता हूँ, तो ये नहीं होता, ठीक है। तो इसी तरह से टॉपिक्स में भी या कह लें कि यूट्यूबर्स भी एक ही चीज का जो होता है। जैसे काशिफ भाई कल जो है ना एंटरटेनमेंट या प्रैंक्स बना रहे हो, आप कहेंगे यार काशिफ भाई आप किधर इधर जा रहे हैं, तो फील्ड एक होती है, तो एक फील्ड चूज करें, नंबर वन। सेकंड मिस्टेक जो आती है वो आती है कि आप समझते हैं कि भाई एसईओ जो है वो आपकी वीडियोस को वायरल कर देगी। अक्सर लोग ये बता रहे होते हैं कि एसईओ आपने सही नहीं की जिस वजह से आपका चैनल वायरल नहीं हो रहा। मैं आपको बता दूं कि एसईओ से सिर्फ आपकी वीडियोस रैंक होती हैं, ठीक है। अगर आपने किसी टॉपिक पे वीडियो बनाई है, कोई बंदा उसके जो है वो टॉपिक पे सर्च करता है तो आपकी वीडियो अगर रैंक हो जाती है, अच्छी एसईओ करने से आपकी वीडियो जो है वो सर्च में आ जाती है, ठीक है। तो एसईओ कभी भी आपकी वीडियोस को रैंक सॉरी वायरल नहीं कर सकती। वायरल तब होती है आपकी वीडियोस जब आप ब्राउज फीचर पे फोकस करते हैं। ब्राउज फीचर क्या है? ब्राउज फीचर जो है वो बेसिकली कि आपका थंबनेल्स के ऊपर जब क्लिक करना शुरू होते हैं और फिर आपकी वीडियोस लोग सर्च से भी जो है वो देख रहे होते हैं, तब आपकी एक वीडियो वायरल होती है। तो एसईओ के ज़हन में ये ना रखें कि इससे मेरी वीडियो वायरल होनी है या एसईओ करने सब होगा। एसईओ करने से आपकी वीडियो रैंक होती है और उससे आपको सर्च से सिर्फ व्यूज मिलते हैं। अब वो डिपेंड करेगा कि आपने जिस भी टॉपिक पे वीडियो बनाई है उस पर लोग कितना सर्च करते हैं। अब जैसे मैं लिख दूं कि आज मैं दाल चावल खा रहा हूं, अब इसमें लोग सर्च नहीं करते, लेकिन मैं ये लिख दूं कि दाल चावल कैसे बनाते हैं, ठीक है, इस पे वीडियो बना दूं तो लोग इसके बारे में सर्च करते हैं, ठीक है, तो वहां से जो है वो मुझे ज्यादा व्यूज मिलेंगे। अगर मैं लिखता हूं आज मैं दाल चावल खा रहा हूं, वहां से कम मिलेंगे। तो एसईओ से आपके व्यूज जो है वो इंक्रीज होते हैं, लेकिन सिर्फ और सिर्फ वीडियोस अगर रैंक करती हैं तब। एसईओ से वीडियो वायरल नहीं होती। व्यूज लाने के लिए ब्राउज फीचर ज्यादा इस्तेमाल करना, यानी थंबनेल ऐसा क्लिक बेट होना चाहिए कि थंबनेल से आपको व्यूज मिले। इसके बाद जो मिस्टेक आती है वो आती है कि आप एक रॉन्ग टॉपिक या रॉन्ग निश चूज कर लेते हैं। हमारे यहाँ जैसे मैंने शुरू में पहला आपको बताया था मिक्स कंटेंट, वो इशू बहुत ज्यादा है कि हम लोग क्या करते हैं कि आज हमने देखा कि यार फलां यूट्यूबर इसमें इतने ज्यादा पैसे कमा रहा है, या काशिफ भाई जो है ना ऑनलाइन अर्निंग में चैनल ग्रो कर चुके हैं, ठीक है, या फलां यूट्यूबर इसमें कर चुका है तो मैं भी इसमें जाता हूं।
कभी भी किसी के पीछे ना भागें कि यार फलां यूट्यूबर ज़्यादा पैसे कमा रहा है तो मैं वो चूज़ कर लूँ। हमेशा कोशिश करें कि कोई ना कोई चीज़ जो आपको आती हो वो आप लोगों को सिखाएं। अगर नहीं आती तो सबसे पहली चीज़ यूट्यूब पे आना है तो उससे पहले कुछ सीख लें, ठीक है। आप फिजिकल स्किल्स भी सीख सकते हैं, जैसे आप इंजीनियर बन सकते हैं, आप प्लम्बरिंग कर सकते हैं, आप टेलर बन सकते हैं, ठीक है। ये जैसे यहाँ पे देखें तो ये कुर्तियां जो है ना <laughs> काटने के जो कितने ज़्यादा व्यूज आते हैं, जो औरतें काम करती हैं, ठीक है। इसी तरह आप सॉफ्ट स्किल्स सीख सकते हैं अगर आप ऑनलाइन लर्निंग के टॉपिक में आना चाहते हैं, जैसे कि आप डिजिटल मार्केटिंग सीख लें, आप सीख लें यूट्यूब एल्गोरिदम कैसे काम करता है, यूट्यूब पे कैसे काम किया जाता है। आप इस तरह से कोई भी चीज़ सीखेंगे तब आप लोगों को सिखाएंगे, आपका एक अपना स्टाइल होगा, तब जो है वो आपका चैनल ग्रो भी करेगा। लेकिन अगर आप ये कहते हैं कि आज मैं फलां यूट्यूबर की कॉपी कर लूं, आज फलां यूट्यूबर की वीडियो कॉपी कर लूं, इस तरह से कभी भी आपका चैनल ग्रो नहीं करता, चाहे आप 200 से 300 वीडियोस भी डाल चुके हो। तो इसके बाद जो गलती सबसे बड़ी आती है वो ये है कि हम लोग वीडियो अपलोड करने के बाद यूट्यूब पे क्या करते हैं कि हम अपनी वीडियो को खुद जाके देख रहे होते हैं, हम लोग बार बार चेक कर रहे होते हैं, दोस्तों से चेक करवा लेते हैं कि यार इस पे व्यूज कितने आए। आपने ये नहीं करना, बल्कि आपने अपनी यूट्यूब स्टूडियो नाम की जो एप्लीकेशन होती है उसको ओपन करना है और इसमें ये जो ऑप्शन होता है एनालिटिक्स का, आपने इसको ओपन करना है। हमारी सबसे बड़ी गलती है कि हमने कभी अपने एनालिटिक्स ही नहीं ओपन करके देखे। दूसरे नंबर पे कहूं तो हमें पता ही नहीं होता कि कैसे एनालिटिक्स चेक करने हैं, तो ये हमारी एक बहुत बड़ी गलती है। जब मैं किसी को कहता हूं कि भाई एनालिटिक्स खोल के देखो तो वो कहता है कि भाई मुझे चेक ही नहीं करने आते। तो सबसे पहले सीखें यूट्यूब स्टूडियो एप्लीकेशन को और ये सीखें कि एनालिटिक्स कैसे काम करते हैं। इनमें तीन चीजें जो मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको पता होनी चाहिए। पहले नंबर पे है इंप्रेशन। इंप्रेशन क्या होता है, ठीक है, सीटीआर क्या होता है, ऑडियंस रिटेंशन क्या होता है। तो इंप्रेशन ये होता है कि वीडियो जो है वो आपकी लोगों के सामने जाती है, जब वो एक दफा इंप्रेशन काउंट हो जाता है, किसी और के सामने जाएगी वीडियो वो दो दफा हो जाता है, यानी यूट्यूब को यूज कर रहा है, वीडियो सामने आती है तो एक इंप्रेशन है, दोबारा वही वीडियो सामने आ जाती है, उसी वीडियो का दो इंप्रेशन हो जाते हैं। अब सीटीआर क्या होता है, क्लिक थ्रू रेट होता है, यानी कि अगर 100 इंप्रेशन गए हैं किसी के सामने या जितने भी यूट्यूब लोगों के सामने, ठीक है, उनमें से कितने परसेंट लोगों ने क्लिक की है। अब अगर आपका इंप्रेशन जो है वो CTR sorry click through rate जो है वो आपका 8% आ रहा है, तो मतलब यह है कि 100 में से 8 लोगों ने क्लिक किया। तो ये जो आपका सीटीआर है ये आपका ज्यादा होना चाहिए, 8 से ज्यादा होना चाहिए, 10 से या 12 तक होना चाहिए, ठीक है। और तब आपका क्या होता है फायदा कि आपको जो है वो इंप्रेशन बढ़ना शुरू हो जाते हैं, यानी कि लोगों तक ज्यादा वीडियो जाना शुरू हो जाती है। लेकिन इसमें एक और चीज इंपॉर्टेंट है, वो है एवरेज व्यू ड्यूरेशन। ये क्या होता है कि अगर आपकी 10 मिनट की वीडियो है तो कितने मिनट लोगों ने वीडियो देखी है, ठीक है, एवरेज यानी निकालता है यूट्यूब कि अगर 10 मिनट की वीडियो है तो आपकी वीडियो 2 मिनट देखी गई है, 3 मिनट देखी गई है, ये बताता है। अगर 5 मिनट की है तो उस लिहाज से, तो अगर आपकी वीडियो 50% से ज्यादा देखी जाए, 50% कैसे निकालते हैं, यानी कि अगर मेरी 5 मिनट की वीडियो है तो 2.5 मिनट, ठीक है, अगर मेरी 10 मिनट की वीडियो है तो वो 5 मिनट, ये इस तरह से आपने निकाल लेना है कि अगर आपकी वीडियो जो है वो 50% से ज्यादा देखी जाए तो ऑटोमेटिकली क्या होगा, यूट्यूब के पास गुड सिग्नल जाएगा कि भाई ये वीडियो अच्छी है, यानी कि लोग इसको देख रहे हैं। वीडियो ऐसी बनानी है जिसको लोग देखें, ठीक है, लोग यानी कि उसको लॉन्ग टर्म तक देखें। तो इसमें इसका मतलब यह है कि आपने फजूल बातें नहीं करनी, आपने ये नहीं कहना सब्सक्राइब कर दीजिए, वो इतनी चीजें आपने नहीं करनी, मतलब आपने टॉपिक को शुरू कर देना। जैसे मैंने वीडियो के शुरू में टॉपिक शुरू कर दिया था और आप यहां तक इसीलिए क्योंकि मैंने जो है वो आपको जो है ना वो ये नहीं सुनाया कि मैं यहाँ राम कहानी नहीं सुनाने बैठ गया। तो ये चीज़ आपने लाजमी करनी है कि आपने जो है टू द पॉइंट बात करनी है जिससे लोग आपकी वीडियो देखेंगे, एवरी व्यू ड्यूरेशन आएगा, उससे क्या होगा, एवरी व्यू ड्यूरेशन आने से आपके जो है वो इंप्रेशन बढ़ेंगे, इंप्रेशन जब बढ़ेंगे तो आपका सीटीआर जो है वो चेक होगा, मतलब आपका थंबनेल बहुत अच्छा होना चाहिए, आपका एवरी व्यू ड्यूरेशन क्या है, वीडियो अच्छी होनी चाहिए और ऑटोमेटिकली आपके इंप्रेशन बढ़ेंगे और लोगों तक मजीद वीडियो जाएंगी तो आपके व्यूज आएंगे। तो यूट्यूब एनालिटिक्स को समझना जरूरी है, मैंने तीन चीजें बता दी है मेन, और इसको मजीद भी जाके आपने सीखना है। सिक्स नंबर पे जो इश्यू आता है वो आता है कि भाई हम लोग टॉपिक को रिसर्च ही नहीं करते, यानी कि हमें पता ही नहीं होता हम किस बारे में वीडियो बना रहे हैं। हम वीडियो बनाने के बाद उसका टाइटल एसईओ कर रहे होते हैं, तो ये नहीं करना होता। पहले आपने वीडियो जब बनानी होती है उसकी एसईओ सोच लेनी होती है कि भाई इसका मैं क्या टॉपिक रखूंगा, ठीक है, या सॉरी टाइटल क्या रखूंगा, थंबनेल कैसा बनाऊंगा। तो ये हमारी सबसे बड़ी गलती है कि वीडियो बनाने के बाद हम सोच रहे होते हैं इसका थंबनेल क्या रखें। यानी कि आपने जब भी वीडियो बनानी है आपने दो तरह की वीडियोस बनानी है, एक होता है ब्राउज फीचर के लिए जो आपको बताया कि थंबनेल लोगों के सामने जाता है, दूसरी होती है एसईओ के लिए, ठीक है। यानी कि आपके चैनल पे दो तरह की वीडियोस आनी चाहिए, एक एसईओ बेस्ड यानी कि ऐसे टॉपिक्स जो कि सर्च होते हैं और लोग उन पे जो है ना सर्च करते हो, दूसरे नंबर पे आपने वो बनानी है जिनके थंबनेल्स हो। इन पे मैं कंप्लीट एक वीडियो बना दूंगा, समझा दूंगा कि ब्राउज फीचर और जो है वो यूट्यूब एसईओ को मिला के कैसे हम कंटेंट पे काम करते हैं या किन तरीकों से काम करते हैं कि चैनल जो है वो ग्रो हो जाता है, ठीक है। और थर्ड नंबर पे एक और भी तरीका है, वो भी मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, वो इंशाल्लाह आपके साथ शेयर हो जाएगी। अब हम लोग बात कर लेते हैं लास्ट जो हमारी गलती होती है वो होती है भाई कि हम लोग कंसिस्टेंसी से अपलोड नहीं करते। अब कंसिस्टेंसी क्या है कि हम लोग जो है वो अगर मैंने वीडियोस की एक टाइमलाइन बनाई हुई है कि मैं वीडियो दो दिन बाद डालता हूँ, ठीक है, या अपलोड करता हूँ, तो मैंने हर दो दिन बाद वीडियो को अपलोड करना है। हम लोग क्या करते हैं, हम लोग एक दिन बाद अपलोड की, फिर दस दिन जो है खेलने ही चले गए, कभी किधर कभी किधर, फिर दस दिन बाद आके दोबारा हमने अपलोड कर दी वीडियो। तो ये चीज नहीं करनी। यूट्यूब को आप सीरियस लेंगे, यूट्यूब आपको सीरियस लेगा और आपका चैनल ग्रो होगा। यूट्यूब को पार्ट टाइम लेंगे कि चल यार कभी कभी दिल कर गया तो कर दिया, तो यूट्यूब भी आपको पार्ट टाइम लेगा, कभी कभी दिल कर दिया तो आपके व्यूज आ जाएंगे, वरना नहीं आएंगे। तो कंसिस्टेंसी बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी कि आपने उसमें गैप ज्यादा नहीं लेने। आपने जो है वो अगर एक दिन बाद अपलोड करते हैं तो हर एक दिन बाद करें, दो दिन बाद करते हैं तो हर दो दिन बाद करें। रेगुलर नहीं कह रहा कि एक दिन डेली डालो वीडियो, ऐसा नहीं, वीडियो अच्छी होनी चाहिए, बेशक एक दिन छोड़ के आती रहे या दो दिन छोड़ के आती रहे। तो ये कुछ गलतियां थी जिनको बताना आपको लाजमी बहुत जरूरी था। एनालिटिक्स पे काम करें, कंसिस्टेंसी पे काम करें, बाकी भी जो टिप्स आपको बताई हैं, टॉपिक्स बताए हैं, इन चीजों पे जो आपकी गलतियां हैं उन पे काम करें। इंशाअल्लाह ताला आपके व्यूज जो है वो आना शुरू हो जाएंगे। स्लो एंड स्टडी प्रोसेस है यूट्यूब का, याद रखें, ऐसा नहीं है कि आज चैनल बनाया कल ग्रो हो गया, कम से कम छह महीने लगते हैं और इंशाअल्लाह ताला आपके व्यूज आना स्टार्ट हो जाएंगे। मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, अपना रखिएगा बहुत सारा ख्याल। अल्लाह हाफ़िज़ नासिर।